नमस्कार, जय हिंद। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं government of Jammu and Kashmir की तरफ से एक Major Update की गई है regarding employee performance monitoring portal. जैसे कि आप सब लोग जानते ही हैं, जितने भी officials J and K U T government के अंडर आते हैं उन सभी एम्प्लॉयज़ को मंथली बेसिस अपनी परफॉर्मेंस रिपोर्ट ऑनलाइन सबमिट करनी होती है। लेकिन अभी यहाँ पे थोड़ा सा इस प्रोसेस को चेंज कर दिया है। क्या वो प्रोसेस है, जहाँ पे गवर्नमेंट ने अब EPM Portal को जो है उसे लिंक कर दिया है Jammu and Kashmir human resource management system से। अब आपको अपनी रिपोर्ट फिल करने के लिए ईपीएम पे लॉगिन आपने नहीं करना है। जहाँ पे आप देख सकते हैं पहले क्या प्रोसेस होता था, सिंपली हम गूगल पे जाते थे, ईपीएम टाइप करते थे। ईपीएम टाइप करने के बाद हमारे सामने ईपीएम का एक पोर्टल ओपन हो जाता था। हर एक एम्प्लॉय अपनी ईपीएम का यूज़र नेम पासवर्ड एंटर करके अपनी जो रिपोर्ट मंथली बेसिस वो सबमिट कर देता था। लेकिन अभी इस मंथ आप अपनी रिपोर्ट सबमिट करने जाएंगे तो उस पोर्टल पे आपको यहाँ पे सिक्योरिटी रीज़न के कारण कुछ आपको बताया जाएगा, जिसकी वजह से आप उस पर अपनी रिपोर्ट सबमिट नहीं कर। जान लेते हैं कि इस मंथ से अपनी रिपोर्ट को सबमिट करने का क्या प्रोसेस रहने वाला है।
चलिए अब सकते हैं।
सिंपली आपने गूगल में ईपीएम टाइप किया, ईपीएम जैसे आप टाइप करेंगे आपके सामने ईपीएम जेके का जो ऑफिशियल पेज है वो ओपन हो जाएगा। जैसे ही जहाँ पे पेज ओपन हो जाएगा तो इस तरह से आप जहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने एम्प्लॉय परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग पोर्टल का जो ऑफिशियल वेब पेज है वो हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो जहाँ पे हर एक एम्प्लॉय को लॉगिन करने के लिए सिंपली पहले क्या करना पड़ता था, जहाँ पे आप लॉगिन या रजिस्टर पे क्लिक कर सकते थे। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं जैसे हमने लॉगिन पे क्लिक किया, लॉगिन पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट टैब ओपन हो चुकी है, जहाँ पे इंपॉर्टेंट नोट दिया गया है। तो जहाँ पे आप सिंपली देख सकते हैं सबसे पहले जहाँ पे बताया गया है to enhance security and streamline your login experience. तो जहाँ पे सिक्योरिटी रीजन को मद्देनजर रखते हुए और लॉगिन एक्सपीरियंस को और बेहतर ढंग से क्रिएट करने के लिए जहां पे इस पोर्टल को Jammu and Kashmir human resource management system के साथ लिंक कर दिया गया है। अब हर एक एम्प्लॉय को अपनी ईपीएम फिल करने के लिए Jammu and Kashmir human resource management system पे लॉगिन करना होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, हम आपने नेक्स्ट स्टेप हमारा जहां पे रहेगा go to Jammu and Kashmir human resource management system, आप इस पर क्लिक कर दें। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हमारे सामने जहाँ पे Jammu and Kashmir human resource management system की जो ऑफिशियल वेब पेज है वो हमारे सामने जहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो जहाँ पे सिंपली हर एक एम्प्लॉय को सबसे पहले क्या करना होगा, जहाँ पे लॉगिन करना होगा। अब जहाँ पे लॉगिन करने के लिए हर एक ऑफिशियल ने अपना यूज़र नेम, अपना पासवर्ड पहले से क्रिएट किया है। अगर ऐसा है कि आप अपना यूज़र नेम और पासवर्ड भूल गए हैं तो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आप इसका यूज़र नेम और पासवर्ड कैसे रिकवर कर सकते हैं। नंबर वन, जो ऑफिशियल अभी तक Jammu and Kashmir human resource management system पे अपने आप को रजिस्टर्ड उसने नहीं किया है तो आप रजिस्टर्ड कैसे कर सकते हैं वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो जहां पे सिंपली आपको क्या करना होगा, अपनी ईपीएम फिल करने के लिए अब जहां पे आपने Jammu and Kashmir human resource management system का यूज़र नेम और पासवर्ड आपने जहां पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आप लॉगिन कर लेंगे। यूज़र नेम सिंपली आपका सीपीएस आईडी।
ही रहने वाली है। जैसे कि हमारा ईपीएम में भी हमारी सीपीएस आईडी ही रहती थी, तो यहाँ पे यूज़र नेम आपका सीपीएस आईडी ही रहेगी और जो भी पासवर्ड आपने क्रिएट किया है आप उसे यहाँ पे एंटर करें और दिया गया कैप्चा एंटर करने के बाद लॉगिन कर लें। इन केस अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो जहाँ पे एक ऑप्शन है फॉरगेट पासवर्ड, तो आप इस पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को रिकवर कर सकते हैं। इन केस नहीं तो मैं नेक्स्ट वीडियो में एक छोटा सा वीडियो बना के आपको बता दूंगा कि आप अपने पासवर्ड को कैसे रिकवर कर सकते हैं। नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं हमने अपनी सीपीएस आईडी, अपना पासवर्ड, दिया गया कैप्चा भी एंटर कर लिया है। अब आपने लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। जहाँ पे आप देख सकते हैं इससे पहले ईपीएम को लॉगिन करने के लिए हमारे मोबाइल पे कोई भी ओटीपी नहीं आता था। अब जहाँ पे सेकंड स्टेप वेरिफिकेशन जहाँ पे हो गई है, तो अब आपको कंफर्मेशन के लिए आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भी आपको एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो आपने जहाँ पे लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इमीडिएटली एक मैसेज जहाँ पे आप देख सकते हैं पॉपअप मैसेज आपकी विंडो पे जहाँ पे आ जाएगा कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। जैसे आप उस ओटीपी को एंटर करेंगे उसके बाद ही आप Jammu and Kashmir human resource management system में लॉगिन कर सकते हैं। नेक्स्ट आप जहाँ पे देख सकते हैं हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया था, उस ओटीपी को हमने जहाँ पे एंटर कर लिया है। एंटर करने के बाद नेक्स्ट आपने वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद जैसे ही हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे हम सीधे Jammu and Kashmir human resource management system की ऑफिशियल वेब पेज पे आ जाएंगे। तो जहां पे आप देख सकते हैं एक एम्प्लॉय की पूरी डिटेल जहां पे शो हो चुकी होगी। तो नेक्स्ट आपने क्या करना है, जैसे हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो जहाँ पे हमें एक कॉर्नर मिलेगा ईपीएम का, जहाँ पे आप देख सकते हैं, और मंथ वाइज एक एम्प्लॉय अपनी जहाँ पे ईपीएम स्टेटस भी चेक कर सकता है कि किस मंथ की उसने अपनी ईपीएम फिल की है या नहीं की है। तो इस तरीके से अब हमें यहाँ पे अपनी ईपीएम को फिल करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे न्यू का एक ऑप्शन ब्लिंक हो रहा होगा, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जहाँ पे आप देखेंगे कि आपके सामने इस तरह से एक welcome page आ जाएगा। सात सेकंड का टाइम लेगा और ऑटोमेटिक आपके सामने जो ईपीएम का जो पेज होगा वो ओपन हमारे सामने employee performance monitoring portal government of Jammu and Kashmir का जो ऑफिशियल वेब पेज है वो हमारे सामने ओपन हो जाएगा।
आप देखेंगे हो जाएगा।
बाकी प्रोसेस पहले वाला ही यहाँ पे रहने वाला है। आपको जहाँ पे एक होम का ऑप्शन मिलेगा, व्यू एक्टिविटी से आप देख सकते हैं कि आपने पिछले मंथ अपनी क्या रिपोर्ट सबमिट की है और इस मंथ की आपने रिपोर्ट को सबमिट करने के लिए वही प्रोसेस रहेगा। सबमिट एक्टिविटी भी आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपने यहाँ पे नेक्स्ट आपके सामने एक ऑप्शन आएगा सबमिट रिपोर्ट का, तो आप इस पर क्लिक जैसे हम सबमिट एक्टिविटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हमारे सामने सबमिट एक्टिविटी वाला जो एक फॉर्म होगा वो ओपन हो जाएगा।
कर दें।
सबसे पहले एक एम्प्लॉय को जहाँ से मंथ सेलेक्ट करना होगा जिस मंथ की वो रिपोर्ट अपनी सबमिट करने जा रहा है। जैसे आप सेलेक्ट मंथ पे क्लिक करेंगे हमारे सामने जहाँ पे कैलेंडर आ जाएगा। जैसे कि अब हम नवंबर मंथ में अक्टूबर मंथ की जो है रिपोर्ट उसे फिल करेंगे तो आप अक्टूबर को जहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा जाएगा कि एक एम्प्लॉय इस मंथ या जो पिछले अक्टूबर मंथ की हम जो फिल करने जा रहे हैं क्या वो उस मंथ लीव पे था या नहीं था, तो आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके येस और नो सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा सिंपली आपको क्या करना होगा, brief description of the work assigned, जो भी वर्क एक एम्प्लॉय को दिया जाएगा उसकी हायर अथॉरिटी के द्वारा उसकी एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आपने लिखने की उस मंथ में आपने क्या-क्या काम किया, कौन-कौन से ओकेज़न थे, कौन-कौन सा प्रोग्राम जो भी आपने अटेंड किया है, जहाँ ऑर्गेनाइज किया है, उसे आप जहाँ पे ब्रीफली आपने जहाँ पे डिस्क्राइब कर देना है। इसके बाद जहाँ पे आप देख सकते हैं number of days spent in the office during the month, तो जहाँ पे आपने ऑफिस में कितने दिन आपने उस मंथ, जिस मंथ की आप रिपोर्ट फिल करने जा रहे हैं। इसी तरह number of days in the field, अगर आपका कोई फील्ड वर्क है तो नंबर ऑफ डेज़ आपने फील्ड में कितने दिन गुजारे हैं। Number of the visitor attended, तो आपके द्वारा कितने विजिटर को अटेंड किया गया है। इस तरीके से सिंपल बाकी प्रोसेस पूरा वही सेम रहने वाला है। और नेक्स्ट यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, आप इसे सेव भी कर सकते हैं। सेव करेंगे सेव ड्राफ्ट में, तो इसके बाद आप जहाँ तक आपने फिल किया है उसके बाद नेक्स्ट टाइम दो तीन दिन के बाद आप वहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। इन केस अगर आप उसी दिन अपनी रिपोर्ट को फाइनल करना चाहते हैं तो आपने फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना है और इस तरह से एक एम्प्लॉय अपनी ईपीएम बड़ी आसानी के साथ फिल कर सकता है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आप अपना Jammu and Kashmir human resource management system का पासवर्ड भूल गए हैं तो आप अपने पासवर्ड को कैसे रिकवर कर सकते हैं। और उससे नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि अगर कोई एम्प्लॉय नया है, अभी तक उसने अपने आप को Jammu and Kashmir human resource management system पर रजिस्टर नहीं किया है, तो आप अपने आप को first time Jammu and Kashmir human resource management system पे अपने आप को रजिस्टर्ड कैसे कर सकते हैं। इसी तरह की वीडियो की अपडेट पाने के लिए आप मेरे चैनल के टच में रहें। Thank you, thank you watching, take care. मिलते हैं जल्दी एक न्यू अपडेट में।